सबसे पहले आप सबको मेरा प्यार खानवस्ते, विर नाम है मौनिका, मैं हूं इसका धन्देवहूमी किदारगाटी के एक शुके सी गाउं रेल गाउं से स्वागत है आपका मौनिका किदारगाटी ब्लोग में और किदारगाटी के इन खुब सुरत पहाड़ों से साम की साड़े तीन हो रही है और साम के टाइम का मौसम आप लोग देख सकते हैं आसमान में काले बादल चाये हुए है और सामने वारी पहाड़यों को जो ग्यू है वो कुछ इस तरह से है हमारे गाओं के सभी लगे हुए है नीचे अपने अपने खेतों में खेतों के काम पर कोई मंडवे की लवाई कर रहा है तो कोई धान की लवाई कर रहा है और देखे खेत में देख सकते हैं आप लोग घर के नीचे जो खेत दिखाई देते हैं वो जातर खाली होने लग गए हैं किसी ने या नीचे खेतों में धान बो रखा था तो किसी ने मंडवा, किसी ने जंगोर, तो धीरे-धीरे आप खेत भी देखे, वो होने वाले हैं, खाली होने वाले हैं, बाकी अभी मैं यहापे बना ली थी, भेंस के लिए पीना, गाई के लिए तो मैं पीना ले गई हूँ, अब भेंस को ले जाती हूँ, तो चलिये जी, म पहाड़ों काफ़ी दिखाई देता है वो काफी प्यारा दिखाई दिखाई देता है ये देखें और हम गाई भैंसों के लिए जो पानी भरते हैं तो यहां धारे से भरते हैं पानी अब मैंने बाल्टी रख दी है भैंस के पास और गाई के पास घास भी डाल दिया है और गॉसाले से मुझे लेनी है एक रसी और दनाती हो गया गंडी थो ममी ले गई है तो चलीए जी अब चलते हैं खेत में बाकि मुझे जाना है उदर वाले खेतों में बागी मेरी ममी तो अभी पहुँच गई होगी उदर खेतों में देखिए पहुँच गई है मेरी ममी और आज कल धान का जो घास होता है तो वो ऐसे पेड़ों पर ऐसे लगाया जाता है यह देखिए लगा रखा है यहाँ पर काफल के पेड़ पर कुछ यहाँ पर लगा रखा है और कुछ उधर के पेड़ पर लगा रखा है तो ऐसे लगाया जाता है दोस्तो आज कल मेरी तवियत भी खड़ी खराब होने लगी है आज से तो जादा ही होने लगी है गला दर्ध हो गया और रात के बुखार चल रहे है पतानी यह क्या हो रहा है कल तक जो सब ठीकी था लेकिन आज पतानी यह क्या हो गया लगता है कल पर सो तक हॉस्पिटल जाना पड़ेगा क्योंकि दो-चार जिन से लगाता है तवियत ऐसी खराब हो रही है भाई की भी ऐसी तवियत खराब हो रही है मेरी भी और ममी की भी गाउं में लवक सब को बुखारा रहे है उपर खेत में जाने का जो राश्ता है वो कुछ इस तरह से है ऐसा उपर खावर वाला रास्ता है लेकिन जब से बाल लफटा तब तो रास्ता और रही हो गया उपर खावर वाला बागी यहां रास्ते से नीचे दिखाई दे रही है मन्दाकनी नदी जो की किदार्णास से आती है और आज कर मन्दाकनी नदी का जलस्तर है वो काफी कम हो रखा है तो दोस्तों फाइनली अभी मैं पहुँच गई हूँ खेद में आज हम खेद में आरके हैं मंडवे की लओ क करने के रिए कुछ दिनों पहले आये थे चार-बांस दिन पहले आये थे हम इस खेत में तो उतना मंडवा पक नहीं रखा था लेकिन आज पक रखा है ना ममी अच्छी तर ऐसे तो आज हम इसकी लवाई कर देंगे इस कंडी पर बाकी ममी तो मेरे से आगे आ गई थी लवाई करने लगी है ममी है लो रादे रादे कैसे हो आप लोग सब अच्छे होंगे हम भी अच्छे हैं और हम मनवाई की खेती में आ रहे हैं पहारों में इसको कोडा बूला जाता है तो यह निंगार की बिनीवी कंडी ला रहे है और पूरा मुहमारा मनवापक गया है अब हम वाली दा रहरों मनवाफ कोड़ेम इसके आटेकी रोटी है ना ममी हमापक के भी आटेकी जो काफी वी स्वादिश्ट होती है आप ही ब्लोंके जरूर ऑर जरूर लेटे आना पहले तो आप लोग इसम्ता मिंसीआ मैं बिखंदी और हम अचुगर की बिमारी की होती है, इसे खाने से, और हमारे पहारों में तो बहुत जादा खाते हैं, हमारे गाओं में मनवाई की खेती की बहुत उदाते हैं, और धान की खेती भी होती है, जमुरा की खेती भी होती है, और खाग सब्दी भी हर प्रकार की हमारे गाओं में जो कच्चा लियदू होता है ऐसे डालते हैं खेतों में कभी दिखाऊंगे मैं आप लोगों को बाकी मैं अपने खेत की हालत दिखा लेती हूं यहां तक ठीक है हमारा खेत जहां तक यह मडवा है लेकिन उधर तक हुआ करता था लेकिन बादल फटने के कारण हमारा इतना खे हमारा दो तिन खेत दब रके हैं यह उपर और ना खेतों में इतने बड़े बड़े चीड़ के पेड़ा रखे हैं चीड़ के पेड़ हो गया उतीस के पेड़ा रखे हैं खेत का तो बरवाद हुआ और यहां पर एक माल्टे का पेड़ हुआ करता था लेकिन उसका तो कोई अता पता है ही नहीं और यहां पर है जैमीर का पेड़ तो इस पर देखें काफी सारे जैमीर लगे हुए हैं देखें अभी हरे हैं और यहां पर है एक यह पता नहीं किस चीज का पेड़ है हिंदी मैं इसको पता नहीं क्या बोलता है और गड़ वाली में में मिरको इसका नाम पता है और यहां पर है केले के पेढば पहले यहां पर काफी सारे केले के पेढ़ ह्ईहा करते थे । लेकिन अब यहां पर सिर्प तीन पे h titled और कुछ देखिए नए पॉदे आए किнозप्र शिर्च चार कें यहां जू बाकी यहां से नीचे देखें, कुछ इस तरों से हो रखा है, पूरा रास्ते का तो कोई अता पताई नहीं है. तो चलिए जी, अगर मंडवे की लवाई कर लेते हैं, और बाकी मेरी ममी मंडवे की लवाई करी रही है, और साथ मैं घास भी निकालना है, तो पहले मंडवे की लवाई कर लेते हैं, फिर निकालेंगे घास को. ठीक इधर साइड खेत में हमने कभी लगाया था केले का पेड़ तो ये देखे काफी बड़ा हो गया है ये केले का पेड़ और इस पर देखे काफी सारे पत्ते हैं और यहां पर एक केले का पेल नए आवी और खाये देखे एक नहीं दो दो और कें यहां पर देखे नए और इधर साइड के खेतों में इस बार धान नहीं है जातर मंडवा हो गया और जंगोरे की खेती करीवी थी इस साल इधर साइड झाल जोमता है तो दोस्तों हमने इस खेट से मंड़े की माई कर ली आ thirty Day के घृर करहा है इंहें चैनल ह। कल करेंगे हम इसकी लवाई तो एकी लवाई तो कर ली है आप मुझे निकालना है यहां घास तो यहां उपर की साइड जो यह घास है ना तो इसको निकालूंगी मैं तो घास की भारी भी मैंने यहां पर लगा दी है और अन्देरा भी होने वाला है तो अब चलते हैं घर और ममी को थकान लगी है ना ममी अज़कल तो फुरसाती नहीं है अन्या है मैं ममी तो आधल के लिए तो आधला सुल्ही नहीं और भुली करना तो चलिए जी भारी लेके चलते हैं आप घर इसको बोलते हैं गड़ वाली में सवत और इसको ले जाते हैं सब्जी के लिए दबा ये रहा बाकी भैंस रहेगी रात को बाहर और ममी ने घास भी डाल दिया है और गाई के पास भी घाल डाल दिया है गाई तो अंदर रहती है बाकी भैंस रहती है बाहर तो अब चलते हैं घर और बाहर देखे अंदेरा भी हो गया है गोसाला से घर भी आ गई हूँ और डबा मैंने यहाँ पर रख दिया है और जो मंडवा हम खेट से लाए थे तो यहाँ एक जगए पर एकटा कर लिया है और इसमें हम पानी डालते रहेंगे ममी क्यों डालते हैं पानी तो ममी ने आप लोगों को बता दिया है तो जो यह मंडवा लाए हैं इसमें हम पानी इसलिए डालते हैं क्योंकि इसमें अगर हम पानी डालते रहेंगे तो यह अच्छी तरह से मलब पख भी जाएगा और पूरी तरह गल भी जाएगा तब उसके बाद इसकी मंड़ा ही करेंगे हम तो आज की इस वीडियो को नहीं पायान करते हैं I hope कि आपको मेरी वीडियो पसंद आए वीडियो पसंद आए, लाइक करें, कमेंट करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें मैं मौरीका मिलती हूँ आपको अपनी अगली नीव वीडियो के साथ तब तब की इस वीडियो पसंद आए